नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम SSC GD 2022-23 का practice set नंबर सात लेकर आए हैं। दोस्तों ये practice set न्यू पैटर्न पर आधारित है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का practice set है। तो दोस्तों वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, बौद्ध ग्रंथों में बौद्ध ग्रंथों में गौतम बुद्ध के गृहत्याग की घटना को क्या कहा गया है? दोस्तों बौद्ध ग्रंथों में गौतम बुद्ध के गृहत्याग की घटना को क्या कहा गया है? हमारे ऑप्शन है धर्मचक्र प्रवर्तन, महापरिनिर्वाण, महाभिनिष्क्रमण, बोधिसत्व। तो दोस्तों हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, महाभिनिष्क्रमण। गौतम बुद्ध के गृहत्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। और दोस्तों गौतम बुद्ध ने गृहत्याग कब किया था? तो उनतीस वर्ष की अवस्था में, उनतीस वर्ष की आयु में इन्होंने गृहत्याग किया था। और उसके बाद अगर हम बात करें धर्मचक्र प्रवर्तन की, तो इन्होंने दोस्तों जो प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, प्रथम उपदेश जो सारनाथ में दिया था इन्होंने, प्रथम उपदेश सारनाथ में जो दिया उसे धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया। उसके बाद दोस्तों महापरिनिर्वाण, इनकी मृत्यु की घटना, मृत्यु दोस्तों की घटना को महापरिनिर्वाण कहा गया इनकी मृत्यु को। और इनकी मृत्यु दोस्तों चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। और दोस्तों इनकी मृत्यु हुई कहाँ थी? तो कुशीनारा देवरिया उत्तर प्रदेश में, कुशीनारा देवरिया उत्तर प्रदेश में इनकी मृत्यु हुई थी और इनकी मृत्यु की घटना को महापरिनिर्वाण कहा गया। उसके बाद दोस्तों हमारा चौथा ऑप्शन जो इसमें है वो है बोधिसत्व। दोस्तों ये बोधिसत्व ये <coughs> महायान शाखा है। दोस्तों ये जो बौद्ध धर्म की महायान शाखा है उसका आदर्श है, महायान शाखा का आदर्श है। दोस्तों आप जानते हैं कि चौथी बौद्ध संगीति जब हुई थी, चौथी बौद्ध संगीति दोस्तों ईस्वी की प्रथम शताब्दी में और कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन कश्मीर में हुई थी, कनिष्क के शासनकाल में कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। तब दोस्तों ये बौद्ध धर्म दो शाखाओं में विभाजित हो गया था, एक थी हीनयान और दूसरी महायान, एक हीनयान और दूसरी महायान शाखा थी दोस्तों। तो दोस्तों ये महायान शाखा का जो आदर्श था वो बोधिसत्व था और हीनयान शाखा का जो आदर्श था वो अरहत पद था, अरहत पद, अरहत पद। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। उसके बाद चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन पर। दोस्तों हमारा दूसरा क्वेश्चन है, किस देश को लैंड ऑफ थंडर थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है? दोस्तों हमारा क्वेश्चन है किस देश को लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है? हमारे ऑप्शन है भूटान, थाईलैंड, म्यांमार, न्यूजीलैंड। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हमारा हो जाएगा भूटान। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट के नाम से जाना जाता है भूटान। और दोस्तों अगर थाईलैंड की बात करें तो थाईलैंड को land of white elephant, land of Land of white elephant, land of white elephant दोस्तों ये थाईलैंड को जाना जाता है। उसके बाद दोस्तों अगर म्यांमार की बात करें तो म्यांमार को स्वर्णिम पैगोडा, स्वर्णिम पैगोडा के नाम से दोस्तों म्यांमार को जाना जाता है, स्वर्णिम पैगोडा को। और न्यूजीलैंड को दोस्तों दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है, दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहा जाता है। तो दोस्तों <coughs> बहुत ध्यान से देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है SSC(GD) की दृष्टि से। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट भूटान को कहा जाता है, land of white elephant Thailand को कहा जाता है, स्वर्णिम पैगोडा का देश म्यांमार को कहा जाता है और दक्षिण का ब्रिटेन न्यूजीलैंड को कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, पुरुष हॉकी एशिया कप का खिताब किस देश ने जीता? दोस्तों पुरुष हॉकी एशिया कप का खिताब, एशिया कप 2022 दोस्तों 2022 का खिताब किस देश ने जीता? हमारे ऑप्शन है मलेशिया, दक्षिण कोरिया, इंग्लैंड, श्रीलंका। तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 दक्षिण कोरिया। दोस्तों पुरुष हॉकी एशिया कप का खिताब दक्षिण कोरिया ने जीता और इसमें उपविजेता दोस्तों कौन सा देश रहा था? तो मलेशिया। पुरुष हॉकी एशिया कप में उपविजेता रहा था मलेशिया, उपविजेता उपविजेता मलेशिया रहा था। और उसके बाद अगर बात करें दोस्तों इंग्लैंड की, तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप विजेता 2022 का, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का विजेता 2022 इंग्लैंड रहा और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का उपविजेता पाकिस्तान, उपविजेता दोस्तों पाकिस्तान रहा है। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों हम श्रीलंका की, तो एशिया कप 2022, एशिया कप 2022 क्रिकेट का एशिया कप जो दो, 2022 हुआ दोस्तों, उसमें श्रीलंका विजेता रहा और उपविजेता पाकिस्तान रहा, उपविजेता पाकिस्तान रहा। तो दोस्तों पुरुष हॉकी एशिया कप का 2022 का विजेता दक्षिण कोरिया, उपविजेता Malaysia. England T twenty cricket world cup का विजेता इंग्लैंड रहा और उपविजेता पाकिस्तान। एशिया कप 2022 क्रिकेट का उप विजेता श्रीलंका रहा और उपविजेता पाकिस्तान। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, केचुआ किस संघ का प्राणी है? दोस्तों हमारा क्वेश्चन है केचुआ किस संघ का प्राणी है? हमारे ऑप्शन है आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, एनिलिडा, कार्डेटा। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 एनेलिडा। केचुआ जो है दोस्तों वो एनेलिडा संघ का प्राणी है। और अगर हम बात करें तो दोस्तों आर्थ्रोपोडा ये कीट वर्ग है, आर्थ्रोपोडा कीट वर्ग है। और दोस्तों ये सबसे बड़ा संघ है, सबसे बड़ा संघ आर्थ्रोपोडा है। उसके बाद अगर मोलस्का की बात करें तो दोस्तों मोलस्का के जंतु जो हैं वो घोंघा, सीप, ये सब <coughs> मोलस्का में पाए जाते हैं। <coughs> और कार्डेटा दोस्तों इसके वर्गीकरण में के अनुसार दोस्तों इसमें 13 वर्ग हैं। कार्डेटा में वर्गीकरण वर्गीकरण के अनुसार 13 वर्ग हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर पाँच हमारा है, उंगलिंग ओरुवन किसकी आत्मकथा है? उंगलिंग ओरुवन किसकी आत्मकथा है? हमारे ऑप्शन है Viswanathan Anand, Barack Obama, M K Stalin, Nelson Mandela. तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, एम के स्टालिन। दोस्तों ये तमिलनाडु के पीएम हैं, तमिलनाडु के तमिलनाडु के सीएम हैं दोस्तों। एम के स्टालिन तमिलनाडु के सीएम हैं। उंगलिंग ओरुवन किसकी आत्मकथा है? तो एम के स्टालिन की, और ये तमिलनाडु के सीएम हैं। उसके बाद अगर विश्वनाथन आनंद की बात करें तो दोस्तों इस इनकी पुस्तक का नाम है mind master, mind master, mind master दोस्तों इनकी पुस्तक का नाम है। और बराक ओबामा की बात करें तो बराक ओबामा की पुस्तक का नाम है a promise land, a promise land Barack Obama की पुस्तक का नाम है। और नेल्सन मंडेला की पुस्तक है दोस्तों, नेल्सन मंडेला की पुस्तक है long walk to freedom, long walk to freedom Nelson Mandela की पुस्तक है long long walk to freedom. तो दोस्तों हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर है एम के स्टालिन, उंगलिंग ओरुवन इनकी आत्मकथा है। विश्वनाथन आनंद की पुस्तक माइंड मास्टर, बराक ओबामा की पुस्तक ए प्रॉमिस लैंड और नेल्सन मंडेला की पुस्तक है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि महाकुंभ कितने वर्षों के बाद आयोजित किया जाता है? तो दोस्तों महाकुंभ कितने वर्षों के बाद आयोजित किया जाता है? हमारे ऑप्शन है बारह वर्ष, दस वर्ष, नौ वर्ष, छः वर्ष। तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, बारह वर्ष। महाकुंभ दोस्तों बारह वर्षों के बाद आयोजित किया जाता है। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों कि ओमान की राजधानी क्या है? ओमान की राजधानी क्या है? हमारे ऑप्शन है दमिश्क, साना, मस्कट, मनामा। तो दोस्तों इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा ओमान की राजधानी मस्कट है, ऑप्शन नंबर तीन, ओमान की राजधानी मस्कट है। और दोस्तों अगर दमिश्क की बात करें तो ये सीरिया की राजधानी है, सीरिया, सीरिया की राजधानी दमिश्क है। साना दोस्तों, साना की बात करें तो ये यमन की राजधानी है, यमन की राजधानी साना है। और मनामा दोस्तों, ये मनामा बहरीन की राजधानी है, बहरीन की राजधानी मनामा है। तो बहरीन की राजधानी <coughs> मनामा है दोस्तों, ओमान की राजधानी मस्कट है, दमिश्क सीरिया की है और साना यमन की है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? हमारे ऑप्शन है चौदह सितंबर, सोलह सितंबर, बाईस मई, इक्कीस मार्च। तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर दो, सोलह सितंबर। सोलह सितंबर को दोस्तों ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है और चौदह सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस, चौदह सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस दोस्तों मनाया जाता है। और उसके बाद अगर बात करें बाईस मई तो जैव विविधता दिवस, जैव विविधता दिवस दोस्तों बाईस मई को मनाया जाता है। और इक्कीस मार्च की अगर बात करें हम तो विश्व वानिकी दिवस, इक्कीस मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ दोस्तों हमारा है कि गणतंत्र दिवस परेड दो हज़ार बाईस की सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में किस राज्य को चुना गया? तो दोस्तों गणतंत्र दिवस परेड में जो सर्वश्रेष्ठ झांकी किस राज्य को चुना गया है? तो हमारे ऑप्शन है कर्नाटक, मेघालय, उत्तर प्रदेश, राजस्थान। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की झांकी को दोस्तों सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में झांकी के रूप में चुना गया है। और इसमें दोस्तों दूसरे नंबर और तीसरे नंबर पर कर्नाटक और मेघालय रहे। दूसरे नंबर पर कर्नाटक और तीसरे नंबर पर मेघालय। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस हमारा है, एशियाई हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? दोस्तों एशियाई हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? हमारे ऑप्शन है Panthera leo, Panthera tigris, Elephas maximus और हिप्पोपोटेमस एम्फीबिया एम्फीबियस। तो दोस्तों ऑप्शन हमारे क्या है? Panthera leo, Panthera tigris, Elephas maximus, Hippopotamus amphibius. तो दोस्तों इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा एशियाई हाथी का वैज्ञानिक नाम ऑप्शन नंबर तीन, एलिफास मैक्सिमस। एलिफास मैक्सिमस दोस्तों ये एशियाई हाथी का वैज्ञानिक नाम है। और अगर हम बात करें पैंथेरा लियो की, तो दोस्तों पैंथेरा लियो जो है ये शेर का वैज्ञानिक नाम है। शेर का वैज्ञानिक नाम पैंथेरा लियो है। पैंथेरा टिग्रिस ये दोस्तों बाघ का टैग, बाघ का है। और हिप्पोपोटेमस और एम्फीबियस ये दोस्तों दरियाई घोड़े का है। दरियाई घोड़ा इसका वैज्ञानिक नाम हिप्पोपोटेमस एम्फीबियस है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है? हमारे ऑप्शन है सिंध, गोदावरी, नर्मदा, लूनी। तो दोस्तों बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदी हमारा ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा, गोदावरी है। दोस्तों सिंध, नर्मदा और लूनी ये तीनों नदियां अरब सागर में गिरती हैं। ये तीनों नदियां अरब सागर में गिरती हैं। <coughs> उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर बारह, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? ऑप्शन हमारे हैं स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, ज्योतिबा फुले। तो इसमें हमारा दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, ब्रह्म समाज के संस्थापक हैं राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय। और दोस्तों राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना कब की थी? तो अट्ठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में। अट्ठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। स्वामी विवेकानंद की बात करें तो दोस्तों स्वामी विवेकानंद ने अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी में, अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी में बेलूर मठ की स्थापना की। बेलूर मठ दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। बेलूर मठ की स्थापना किसने की? तो अट्ठारह सौ सत्तासी ईस्वी में स्वामी विवेकानंद ने। उसके बाद अगर दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करें तो आप जानते हैं आर्य समाज की स्थापना, आर्य समाज की दोस्तों आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने अट्ठारह सौ पचहत्तर में की। अट्ठारह सौ पचहत्तर में स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की। उसके बाद दोस्तों ज्योतिबा फुले, ज्योतिबा फुले ने बालिका विद्यालय की स्थापना की। बालिका विद्यालय की स्थापना ज्योतिबा फुले ने की। और दोस्तों ये ज्योतिबा फुले ने बालिका विद्यालय की स्थापना अट्ठारह सौ इक्यावन में की। <coughs> तो दोस्तों ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की और कब की? तो अठारह सौ अट्ठाईस में। स्वामी विवेकानंद ने बेलूर मठ की स्थापना की और कब की? तो अठारह सौ सत्तासी में स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की। अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में ज्योतिबा फुले ने बालिका विद्यालय की स्थापना की। कब? तो अठारह सौ इक्यावन में। तो दोस्तों हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, राजा राम मोहन राय। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? हमारे ऑप्शन हैं जे जे थॉम्सन, गोल्डस्टीन, चैडविक और मोजले। तो दोस्तों हमारा इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? तो J J Thomson, option number एक। उसके बाद दोस्तों गोल्डस्टीन की बात करें तो इन्होंने प्रोटॉन की खोज की, प्रोटॉन की। और चैडविक की बात करें तो इन्होंने दोस्तों न्यूट्रॉन की खोज की, न्यूट्रॉन की खोज की। और दोस्तों मोजले, इन्होंने आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी जो है इन्हीं के नियम पर आधारित है दोस्तों। आधुनिक आवर्त सारणी मोजले के नियम पर आधारित है दोस्तों। इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने की और न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की। <coughs> उसके बाद दोस्तों हमारा चौदहवां क्वेश्चन नंबर चौदह, पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित योजना थी। दोस्तों पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित योजना कौन सी थी? हमारे ऑप्शन है प्रथम पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना, तृतीय पंचवर्षीय योजना और चतुर्थ पंचवर्षीय योजना। तो दोस्तों हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है ये दोस्तों इसमें हमारा पीसी महालनोबिस मॉडल हमारा ऑप्शन नंबर दो सही होगा कि पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित योजना द्वितीय पंचवर्षीय योजना है। और प्रथम पंचवर्षीय योजना दोस्तों हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित है। हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित प्रथम पंचवर्षीय योजना है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। 2022 में आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम क्या थी? दोस्तों 2022 में आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम क्या थी? हमारे ऑप्शन है स्वस्थ शरीर के लिए योग, योग और दुनिया, मनुष्यों के लिए योग, मानवता के लिए योग। तो दोस्तों हमारा आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम मानवता के लिए योग। दोस्तों मानवता के लिए योग ऑप्शन नंबर चार ये हमारा है, <coughs> तो ये सही हो जाएगा हमारा मानवता के लिए योग। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सोलह, वेद त्रयी में कौन सा वेद शामिल नहीं है? दोस्तों वेद त्रयी में कौन सा वेद शामिल नहीं है? तो दोस्तों हमारे ऑप्शन है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा वेद त्रयी में कौन सा वेद शामिल नहीं है, तो ऑप्शन नंबर चार अथर्ववेद। दोस्तों ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद ये तीनों वेद वेद त्रयी में शामिल हैं। और अगर सबसे प्राचीन वेद की बात करें तो ऋग्वेद है और सबसे नवीनतम या नवीनतम दोस्तों ये अथर्ववेद है, सबसे नवीनतम अथर्ववेद है और सबसे प्राचीन ऋग्वेद है। और दोस्तों गद्य और पद्य दोनों में लिखा हुआ तो ये हमारा हो जाएगा सामवेद।
उसके बाद दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह है, गणतंत्र भारत का कें-, पहला केंद्रीय बजट। बहुत ध्यान से दोस्तों ये क्वेश्चन देखना कि गणतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट किसने पेश किया। केंद्रीय बजट की बात कर रहा है दोस्तों, तो हमारा ऑप्शन है दोस्तों इसमें षणमुखम शेट्टी, जान मथाई, बलदेव सिंह, मोरारजी देसाई। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा कि गणतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट ऑप्शन नंबर दो जान मथाई ने पेश किया। और दोस्तों अगर हम बात करें षणमुखम शेट्टी की, तो षणमुखम शेट्टी ने दोस्तों स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था। स्वतंत्र भारत का पहला बजट, स्वतंत्र भारत का, स्वतंत्र भारत का पहला बजट षणमुखम शेट्टी ने पे-, पेश किया और गणतंत्र भारत का पहला केंद्रीय बजट जान मथाई ने पेश किया। और दोस्तों मोरारजी देसाई, इन्होंने दोस्तों सबसे अधिक बार बजट पेश किया। और दोस्तों ये बलदेव सिंह जो थे, ये जो पहले हमारा वो केंद्रीय मंत्रिमंडल बना था उसमें रक्षा मंत्री बलदेव सिंह को बनाया गया था। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, विस्थापन का एसआई पद्धति में मात्रक है। दोस्तों विस्थापन का एसआई पद्धति में मात्रक क्या है? हमारे ऑप्शन है newton, joule, metre, metre per second. तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विस्थापन का एसआई पद्धति में मात्रक ऑप्शन नंबर तीन मीटर। उसके बाद दोस्तों अगर न्यूटन की बात करें तो ये दोस्तों बल का एसआई पद्धति में मात्रक है, बल का। जूल जो है ये कार्य का दोस्तों, कार्य का एसआई पद्धति में मात्रक है। और मीटर पर सेकंड जो दोस्तों ये जो है ये त्वरण का, त्वरण का मात्रक है, त्वरण का मात्रक मीटर पर सेकंड है। तो दोस्तों विस्थापन का एसआई पद्धति में मात्रक ऑप्शन नंबर तीन हमारा राइट आंसर हो जाएगा, मीटर है। और बल का एसआई पद्धति में मात्रक न्यूटन है, कार्य का एसआई पद्धति में मात्रक जूल है और त्वरण का मात्रक दोस्तों मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस दोस्तों हमारा है कि संविधान के किस अनुच्छेद में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की गई है। दोस्तों संविधान के किस अनुच्छेद में, संविधान के किस अनुच्छेद में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की गई है? तो हमारे ऑप्शन है अनुच्छेद एक सौ आठ, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ और अनुच्छेद एक सौ तिरपन। तो इसमें दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा एक सौ आठ। ऑप्शन नंबर एक अनुच्छेद एक सौ आठ में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की गई है। और दोस्तों अगर बात करें अनुच्छेद एक सौ पैंसठ की, तो अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में दोस्तों राज्य के महाधिवक्ता का उल्लेख है। राज्य के महाधिवक्ता, राज्य के महाधिवक्ता का उल्लेख है, राज्य के महाधिवक्ता का उल्लेख अनुच्छेद एक सौ पैंसठ में है। और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की अगर बात करें दोस्तों तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन, संविधान संशोधन दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है। और अनुच्छेद एक सौ तिरपन की बात करें तो दोस्तों अनुच्छेद तिरपन में इसमें कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। प्रत्येक राज्य के लिए, बहुत ध्यान से देखना दोस्तों, अनुच्छेद एक सौ तिरपन, इसमें कहा गया है कि प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, कहा गया था दोस्तों। फिर उसके बाद सातवां संविधान संशोधन 1956 में हुआ। सातवां संविधान संशोधन 1956 में हुआ, उसमें एक परंतु जोड़ा गया अनुच्छेद एक सौ तिरपन में, और उसके अनुसार इसमें कहा गया कि एक व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का भी राज्यपाल हो सकता है। तो दोस्तों क्या है अनुच्छेद एक सौ तिरपन में? इसमें प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल हो सकता है, लेकिन दोस्तों सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा इसमें एक परंतु जोड़ा गया और उसमें कहा गया कि एक ही व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल भी हो सकता है। तो दोस्तों उसके बाद आज का हमारा ये practice set का अंतिम क्वेश्चन है कि प्राक्कलन समिति में सदस्यों की संख्या कितनी होती है। दोस्तों प्राक्कलन समिति में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? हमारे ऑप्शन है 22, 15, 7 और 30। तो दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, तीस। ऑप्शन नंबर चार, तो तीस हो जाएगा दोस्तों। प्राक्कलन समिति में सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो तीस होती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों का practice set है, बहुत ध्यान से वीडियो को अंत तक जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।